और गुजरात का प्रभाव देश पर कैसा है उस पर तो मुझे व्याख्यान देने की ज़रूरत ही नहीं है, पूरा देश जानता है। और गुजरात का प्रभाव हमेशा से रहा है, किसी ज़माने में गांधी जी और सरदार पटेल के कारण रहा है। गुजरात की कंपनी को ठेका मिला, paper leak भी गुजरात के एक गोदाम से हुआ। यूपी पुलिस की परीक्षा है, paper leak हो रहा है गुजरात के ही अहमदाबाद के एक गोदाम से। और जब जांच शुरू हो गई तो देश के कई अन्य वीर गुजरातियों की तरह वो भी विदेश फरार हो चुके हैं।
बहुत बड़ी भर्ती थी, लगभग 48 लाख से ज़्यादा लोग यहाँ पर आए हुए थे और साठ हज़ार पदों के लिए थी। इस भर्ती में जैसे ये पेपर लीक हुआ उसके बाद जांच बैठी, यूपीएसटीएफ ने जो इसे पाया कि गुजरात के अहमदाबाद की कंपनी थी जिसने एग्ज़ाम कंडक्ट जो है वो किया था। उसके बारे में और पता किया गया तो पता चला कि अब जो मालिक साहब हैं वो भी वहाँ से जो है चले गए। बताया जा रहा है कि वो अमेरिका में है। तो अब मतलब इतने बड़े पैमाने पर अभ्यर्थी आ रहे हैं अलग-अलग स्टेट से एग्ज़ाम देने के लिए, इतना बड़ा एग्ज़ाम और उसके लिए जो कंडक्ट करने वाली एजेंसी है उसके बारे में जब पता लगाया गया तो उसके दफ्तर के बाहर एक बोर्ड भी नहीं था। तो मतलब ये आपको कितना जो है चिंताजनक और कितना जो है इस पर आप क्या कमेंट करेंगे?
नहीं, चिंताजनक तो है ही, बहुत ज़्यादा चिंताजनक है। और गुजरात का प्रभाव देश पर कैसा है उस पर तो मुझे व्याख्यान देने की ज़रूरत ही नहीं है, पूरा देश जानता है। और गुजरात का प्रभाव हमेशा से रहा है, किसी ज़माने में गांधी जी और सरदार पटेल के कारण रहा है। आज भी दो ऐसे लोग हैं जिनके कारण प्रभाव है। किसी समय में गुजरात का नमक पूरा देश खाता था, आज गुजरात के पोर्ट से जो ड्रग्स आता है उस ड्रग्स का सेवन पूरा देश कर रहा है। देश के नौजवान युवा गांव-गांव तक उस ड्रग्स की सप्लाई हो रही है जो उसी समुद्री तट से आ रहा है जिस समुद्री तट पे कभी गांधी जी नमक बना रहे थे। तो गुजरात का कैसा योगदान रहा है और आज किस तरह का योगदान बना दिया गया है, उसका कॉन्ट्रास्ट आप देखेंगे तो वो खुद में बहुत चिंताजनक है। यूपी पुलिस की परीक्षा है और उसको कंडक्ट करने की जिम्मेदारी गुजरात की एक कंपनी को मिलती है। ठीक है, ये ये खुद में बहुत हैरतअंगेज़ बात नहीं है, किसी भी राज्य की कंपनी को मिल सकती थी। हैरतअंगेज़ बात यह है कि अगर आप इस पर ढंग से रिसर्च करेंगे कि इस देश में अलग-अलग राज्यों में होने वाली भर्ती परीक्षाओं का जो ठेका है वो किन कंपनियों को मिल रहा है, तब आपको समझ में आएगा कि जिसकी जितनी हिस्सेदारी उसकी उतनी भागीदारी हो नहीं रही है। यहाँ पे सारी भागीदारी जो है गुजरात की ही है। और गुजरात की है, जो मैंने शुरू में बात कही, जब वो पकड़ में आ जाए तो क्या होगा ज़्यादा से ज़्यादा। उत्तर प्रदेश सरकार ने कहा कि हमने ब्लैकलिस्ट कर दिया। ऐसा ही एक बार हुआ था कि मध्य प्रदेश सरकार ने एक कंपनी को ब्लैकलिस्ट किया और उसी कंपनी को उत्तर प्रदेश सरकार ने ठेका दिया। तो ये भी एक आम बात है हमारे देश में कि किसी कंपनी को एक राज्य में ब्लैकलिस्ट कर दिया जाता है और उसी कंपनी को किसी दूसरे राज्य में फिर से परीक्षा कंडक्ट करने का ठेका मिल जाता है। अगर उसी कंपनी को ठेका ना मिले तो उसी मालिक, उसी इन्वेस्टर की किसी दूसरे नाम की कंपनी को फिर से परीक्षा में ठेका मिलने लग जाता है। इसीलिए एनटीए की आवश्यकता थी, इसीलिए ऐसी एजेंसीज की ज़रूरत थी जो परीक्षा कंडक्ट करे तो अकाउंटेबिलिटी सीधे तौर पे सरकार पे आए। तो इस वाले मामले में, यूपी वाले मामले में तो गुजरात की कंपनी को ठेका मिला, पेपर लीक भी गुजरात के गोदाम से हुआ। यूपी पुलिस की परीक्षा है, पेपर लीक हो रहा है गुजरात के ही अहमदाबाद के एक गोदाम से। और जब जांच शुरू हो गई तो देश के कई अन्य वीर गुजरातियों की तरह वो भी विदेश फरार हो चुके हैं। अब पता नहीं वो कब आएंगे और उनको लाने की जिम्मेदारी उत्तर प्रदेश सरकार की तो है नहीं। उत्तर प्रदेश सरकार किसी को अमेरिका से तो भारत नहीं ना ला सकती। किसको लाना है हम सबको पता है, केंद्र सरकार को लाना है। तो अब मामला सिर्फ उत्तर प्रदेश का नहीं है। उत्तर प्रदेश सिपाही भर्ती के पेपर लीक का जो मामला है वो सिर्फ उत्तर प्रदेश सरकार का मामला अब नहीं रहा, अब वो केंद्र सरकार और उत्तर प्रदेश का मामला है। मोदी जी और योगी जी दोनों का मामला है, सवाल दोनों से होने चाहिए। देखते हैं कितने दिन में वो वापस देश आते हैं। कई और लोगों की का इंतज़ार जो है, उनकी प्रतीक्षा बहुत लंबे सालों से, लंबे समय से हो ही रही है विदेश से वापस लौटने का। इनका भी उस लिस्ट में नाम जुड़ जाएगा।